जय हिंद फ्रेंड्स, मैं हूं Manoj और आप देख रहे हैं Gamdar edu. Gamdar edu में आपका स्वागत है। आज की इस video में हम बात करेंगे post office fixed deposit scheme के बारे में। दोस्तों जी हाँ, यदि आपका अकाउंट post office में नहीं है तभी यह वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की इस video में मैं fixed deposit के बारे में बात करूंगा, साथ ही साथ में इसमें कैलकुलेशन भी जानेंगे और इंटरेस्ट रेट क्या-क्या मिलने वाला है उसके बारे में भी बात करेंगे। और अक्सर जब भी लोग fixed deposit ओपन कराते हैं यानी कि एफडी कराते हैं तो एक अक्सर एक गलती कर देते हैं जाने अनजाने में, उस गलती के कारण उनका पैसा रुक जाता है, अटक जाता है, पैसा नहीं मिलता है। तो क्या है वो गलती, उसको भी जानेंगे। और दोस्तों इस video में आपको लाइव कैलकुलेशन दिखाऊंगा कि post office वाले लाइव कैलकुलेशन कैसे करते हैं, यानी कि आपका एफडी का कैलकुलेशन कैसे होता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं post office fixed deposit scheme, यानी कि post office fixed deposit जो स्कीम होता है ये दो तरीके होते हैं, यानी कि इसके दो टाइप्स होते हैं। एक होता है टैक्स फ्री, आप यहाँ पे देख सकते हैं टैक्स फ्री, और दूसरा होता है टैक्सेबल दोस्तों, ठीक है। यानी कि टैक्स फ्री वर्ड से ही आपको समझ में आ रहा है कि इसमें आप जो भी पैसा डिपॉजिट करोगे उसमें आपको टैक्स में बेनिफिट मिलेगा, यानी कि जो भी आप पैसा डिपॉजिट करके जो इंटरेस्ट अर्न करोगे उसमें आपको टैक्स नहीं देना पड़ेगा। और एक होता है आपका टैक्सेबल। टैक्सेबल का मतलब होता है कि जो भी पैसा आप एफडी में इन्वेस्ट करोगे, यानी कि वो पैसा इन्वेस्ट करने के बाद उससे जो भी इंटरेस्ट आप अर्न करोगे, यानी कि पैसा कमाओगे, जो ब्याज आप कमाओगे, उस ब्याज पे आपको टैक्स लगता है। लेकिन अक्सर हमें पता नहीं चलता क्योंकि हम एफडी करते हैं और हमें इंटरेस्ट मिल जाता है और हम उसके बारे में नहीं सोचते हैं। दोस्तों अब क्या होता है कि जो हम टैक्सेबल में यानी कि जिसमें हमें टैक्स देना पड़ता है, अक्सर हम post office में, बैंक में यह स्कीम का चुनाव करते हैं, यानी कि टैक्स वाले का, ठीक है। तो इसमें हम कैलकुलेशन देखेंगे कि हम डेढ़ लाख अगर डिपॉजिट करते हैं इस स्कीम में तो टैक्स वगैरह कटने के बाद हमें कितना पैसा मिलेगा। यदि हम दो लाख रुपए इन्वेस्ट करेंगे इस स्कीम में यानी कि एफडी में तो हमें कितना पैसा मिलेगा। यदि हम पाँच लाख रुपए इन्वेस्ट करेंगे इस एफडी में post office में तो हमें कितना पैसा मिलेगा। ये आपका बैंक में भी हो सकता है कहीं पे, बस कैलकुलेशन आपका मेन है दोस्तों कि जो इंटरेस्ट रेट का मतलब होता है ब्याज दर। एक साल का जो इंटरेस्ट यानी कि इसमें देखने को मिल रहा है वो 6.8% देखने को मिल रहा है दोस्तों, ठीक है। यानी कि आप एक साल के लिए अगर एफडी आप कराएंगे यानी कि fixed deposit कराएंगे तो आपको सालाना 6.8 के हिसाब से इंटरेस्ट मिलेगा। अब यदि हम बात करें कि दो साल के लिए, कि दो साल पे इस पे इंटरेस्ट क्या देखने को मिल रहा है कि 6.9% इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है। अब तीन साल के लिए यदि आप एफडी कराते हो तो तीन साल के लिए आपको 7% के हिसाब से देखने को मिल रहा है, जो कि बैंक से ज्यादा इसमें हाईली रेट ऑफ इंटरेस्ट देखने को मिलता है दोस्तों, ठीक है। अब यदि हम फाइव ईयर के लिए कराएं यानी पांच साल के लिए, तो इसमें 7.5% आपको इंटरेस्ट रेट देखने को मिलता है। अब यहाँ पे एक बात कर रहा हूँ, इंपॉर्टेंट बात, उसको आप ध्यान से देखना कि आप अगर एफडी करा रहे हो, आपके पास पैसा है और आपको लगता है कि दो या तीन साल बाद उसका कोई काम नहीं है, तो मैं आपको यही कहूंगा कि आप उसको पाँच साल के लिए कराइए, ठीक है। तीन साल या दो साल के लिए ना कराइए, ठीक है। पाँच साल के लिए अगर आप कराओगे तो आपको 7.5% का इंटरेस्ट मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छा है और आपको post office में करवा लेना चाहिए। अब अगर बैंक में भी आपको इतना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है तो आप वहाँ पर भी करा सकते हैं।
अगर मैं SBI की बात करूं तो SBI में यहाँ पे 7.1% देखने को मिलता है दोस्तों, जो कि post office से कम है। इंपॉर्टेंट बात है जो मैं आपको कह रहा था कि ऐसे हम क्या गलती करते हैं जिसके कारण हमारा पैसा रुक जाता है, लॉक हो जाता है, तो उसको देख लेते हैं। तो दोस्तों आप जो साथ साथ में जो पीपीटी देखोगे उस पीपीटी को भी आपको ध्यान से देखना है, यानी कि स्लाइड में भी जो लिखा हुआ है उसको भी आप देखकर समझ सकते हो अच्छे से। अब देखिए हम अक्सर जो क्या गलती करते हैं जब भी fixed deposit ओपन करवाते हैं, यानी कि एफडी कराते समय, एक होता है टैक्स फ्री वाला ऑप्शन आता है। हम अक्सर सोचते हैं कि भाई हमें टैक्स में बेनिफिट मिलेगा और एक हमारे पास ऑप्शन आता है जब हम ऑनलाइन करते हैं तो क्या होता है कि आप देख सकते हो, मैं स्लाइड भी लगा दूंगा तो आप उसमें फोटो में देख सकते हो, वहां पे पढ़ लेना क्या लिखा रहता है, ठीक है। तो होता है क्या अक्सर कि वो ऑप्शन आता है टैक्स फ्री देखते हैं और लोगों का माइंडसेट पूरा तैयार है, जैसे उनको लगे कोई चीज़ फ्री का मिल रहा है, कुछ मिल रहा है, वो उस पर क्लिक कर देते हैं दोस्तों, ठीक है। तो यही अक्सर गलती हमें नहीं करना है। ऐसे हम अक्सर तब भी करते हैं जब फ़ोन में हमारा कोई नोटिफिकेशन आता है या कोई ऐसे कोई वायरस आता है और उसमें ऑप्शन क्लिक का बोलते हैं, जैसे अलाउ करने के लिए बोलते हैं, ठीक है, और उसमें हम जैसे अलाउ कर देते हैं तो हमारे फ़ोन में बहुत सारे नोटिफिकेशन आने लगते हैं। तो ऐसी अक्सर गलती नहीं करना, कोई भी चीज़ क्लिक करने से पहले, साइन करने से पहले आपको डॉक्यूमेंट को हर चीज़ को बारीकी से पढ़ लेना है एक बार, ठीक है, उसके बाद ही उस चीज़ को क्लिक करें या साइन करें। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है कि आ, उनको लगता है कि मान लो 2 लाख या 3 लाख रुपए इस स्कीम के तहत वो क्या करते हैं, पैसा इन्वेस्ट कर देते हैं दोस्तों, ठीक है, बात ध्यान से सुनना। और क्या करते हैं, इन्वेस्ट करने के बाद इस स्कीम में क्या होता है, टैक्स फ्री में 5 साल के लिए क्या होता है, लॉक इन पीरियड हो जाता है दोस्तों, ठीक है। यानी कि मान लीजिए कि 5 लाख रुपए हैं आपके पास और आप क्या चाहते हो कि भाई एक साल बाद या वो पैसा आप निकाल लो, बट आप एफडी करने चले जाते हो ऑनलाइन, ठीक है, और या आप post office में भी चले जाते हो, वो पूछते हैं आपसे कि टैक्स फ्री कराना है या मतलब टैक्स वाला कराना है, तो आप क्या करते हो उनको बोल देते हो भैया मेरे को टैक्स फ्री वाला चाहिए, यानी कि टैक्स की बेनिफिट चाहिए। तो उस केस में आप क्या करते हो, इस ऑप्शन में आप क्लिक कर देते हो और क्लिक करने के बाद आपका पैसा जो है 5 साल के लिए लॉक हो जाता है दोस्तों। ऐसे अक्सर आपको बैंक में मिल सकता है, SBI में आपको देखने को मिलेगा। इस स्कीम का एक बेनिफिट क्या जाता है, इसमें मोर मनी, यानी कि इससे आप ज़्यादा पैसा कमा सकते हो। ऐसा क्यों है? क्योंकि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है और जब लंबे समय के लिए 5 साल के लिए आप कर देते हो तो क्या होता है कि आपको टैक्स में भी छूट मिलता है दोस्तों, ठीक है। तो उस कारण जब आपका रिटर्न आता है तो वो पैसा इसके कंपेरिजन में आपको ज़्यादा मिलता है। तो ये थी इसमें मेन बात दोस्तों। तो आपको ये गलती नहीं करनी है। अगर आपको लगता है कि आपको टैक्स वाला करना है, ये वाला करना है, तो जो आपको ऑप्शन है यानी कि 5 साल तक आपको पैसा नहीं चाहिए तो आप टैक्स फ्री में आप कर सकते हो। तो दोस्तों आप मेरे मोबाइल का आप डिस्प्ले देख पा रहे हो, ठीक है। तो अब हम चलेंगे किसकी ओर, कैलकुलेशन की ओर चलेंगे दोस्तों, ठीक है। और हम देखेंगे कि जो हमारा जो एफडी में जो पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो टाइम डिपॉजिट, यानी कि यहाँ पे टाइम डिपॉजिट यानी कि जो post office में जो ऑप्शन आता है यहाँ पे fixed deposit को टाइम डिपॉजिट बोलते हैं दोस्तों, ठीक है। अब देखिए अब करना क्या है दोस्तों कि हम इसमें देखेंगे कैलकुलेशन। तो देखिए अगर हम 1.5 लाख रुपए अगर जमा करते हैं, ठीक है, तो हमें कितना पैसा मिलेगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यदि हम डेढ़ लाख रुपए जमा करते हैं post office में तो आपको डिस्प्ले में नजर आ रहा होगा, जहां जहां मेरा बॉल जाएगा यानी कि एक छोटा सा बिंदु दिखेगा, उस पर आपको ध्यान से देखना है। देखिए यहाँ जो ड्यूरेशन लिखा है इसका मतलब है एक साल यानी कि वन ईयर, ठीक है। तो जो वन ईयर का एक साल का जो हमारा इंटरेस्ट होगा वो कितना होगा, दस हजार चार सौ तिरसठ रुपये। और जो टोटल जो मैच्योरिटी अमाउंट होगा एक साल के बाद हमें कितना मिलेगा, एक लाख साठ हजार चार सौ तिरसठ रुपये दोस्तों, ठीक है। यानी कि ये हो गया हमारा एक साल का। अब यदि हम दो साल की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दो साल के लिए इक्कीस हजार दो सौ बयालीस रुपये यानी कि इंटरेस्ट कमा लिया हमने, ठीक है, डेढ़ लाख का, यानी कि डेढ़ लाख की बात कर रहा हूँ यहाँ पे। अब देखिए अगर टोटल मैच्योरिटी की बात करें तो एक लाख इकहत्तर हजार दो सौ बयालीस रुपये दोस्तों, ठीक है। अब देखिए आप बाकी टेबल आप पढ़ सकते हो, ये हो गया आपका तीन साल के लिए, पाँच साल के लिए, ठीक है। ये इंटरेस्ट है और ये आपका भी इंटरेस्ट है और ये आपका मैच्योरिटी अमाउंट है और ये आपका मैच्योरि-, मैच्योरिटी अमाउंट है दोस्तों। अब यहाँ पे एक बात कहना चाहूँगा दोस्तों कि आप लोग वीडियो तो देख लेते हो लेकिन लाइक करना भूल जाते हो। तो अगर आप लोग लाइक करते हो ना तो मुझे अच्छा मोटिवेट मिलता है वीडियो बनाने में और थोड़ा रुचि बढ़ता है। तो कृपया आप वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। तो चलिए अब हम देखेंगे क्या दो लाख का कैलकुलेशन। यदि हम दो लाख रुपए अगर डिपॉजिट करते हैं fixed deposit में तो हमें कितना पैसा मिलेगा दोस्तों, ठीक है। तो आप देख सकते हैं टू लाख। अब जैसे हम कैलकुलेट पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं एक साल के लिए जो हमें जो मिलेगा वो तेरह हजार नौ सौ इक्यावन रुपये मिलेगा दोस्तों। ये इंटरेस्ट कितना मिलेगा, तेरह हजार नौ सौ इक्यावन रुपये इंटरेस्ट मिलेगा, यानी कि दो लाख रुपए का, ठीक है। अब देखिए मैच्योरिटी अमाउंट की बात करें एक साल के बाद जो आपको मिलेगा वो कितना मिलेगा, दो लाख तेरह हजार नौ सौ इक्यावन रुपये दोस्तों, ठीक है। दो साल की अगर हम बात करें तो अट्ठाईस हजार रुपये सिर्फ हमें इंटरेस्ट मिल जाएगा, अट्ठाईस हजार तीन सौ बाईस रुपये। और मैच्योरिटी जो अमाउंट मिलेगा दो लाख अट्ठाईस हजार तीन सौ बाईस रुपये दोस्तों। ये अब यदि हम पाँच साल की बात करें तो पाँच साल का जो इंटरेस्ट मिलेगा आपको वो कितना मिलेगा, सतहत्तर हजार एक सौ पैंतीस रुपये। और यदि हम इसमें बात करें मैच्योरिटी अमाउंट की कि दो लाख इन्वेस्ट करके आपको पूरे पाँच साल बाद कितना पैसा मिलेगा तो दो लाख सतहत्तर हजार एक सौ पैंतीस रुपये मिल जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो ये था आपका दो लाख का कैलकुलेशन। अब यदि हम इसमें पाँच लाख का कैलकुलेशन देखते हैं तो कितना मिलेगा पाँच लाख इन्वेस्ट करने से, एक दो तीन, ठीक है। ये जीरो का बड़ा खेल होता है दोस्तों, आपको भी ध्यान रखना, ठीक है। फाइव लाख। अब इस पे जैसे ही कैलकुलेशन करेंगे तो ड्यूरेशन आप देख सकते हो, अगर एक साल की बात करें इसमें, अगर हम एक साल के लिए अगर पाँच लाख इन्वेस्ट करते हैं post office में तो हमें मिलेगा चौंतीस हजार आठ सौ सतहत्तर रुपये और मैच्योरिटी अमाउंट जो मिलेगा वो कितना मिलेगा, पाँच लाख चौंतीस हजार आठ सौ सतहत्तर रुपये दोस्तों। आप दो साल का यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है।
तीन साल का देख सकते हो। अगर मैं पाँच साल की बात करूं तो पाँच साल में अगर आप इंटरेस्ट अर्न करोगे तो कितना करोगे, एक लाख बानवे हज़ार आठ सौ चालीस रुपये दोस्तों, ठीक है। और टोटल मैच्योरिटी अमाउंट जो होगा वो होगा आपका छः लाख बानवे हज़ार आठ सौ चालीस रुपये, यानी कि करीब आपका पाँच लाख रुपये इन्वेस्ट करने से पाँच साल बाद आपका करीब सात लाख हो जाता है दोस्तों। तो मैंने तभी बोला अगर पाँच छः लाख रुपये है तो आप, और आपको लॉन्ग टाइम के लिए इन्वेस्टमेंट नहीं करना, पाँच साल के लिए करना है, तो आप एफडी का ऑप्शन चुन सकते हो और इसके लिए post office आपका बहुत बेहतरीन आइडिया है, ठीक है। आप चाहो तो SBI में भी खुलवा सकते हो, वो आपकी चॉइस है दोस्तों, है ना। वीडियो को आप लाइक कर दो और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दो। उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो में एक लाइक कर देना और इस चैनल में अगर आप पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।